हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले आप ही लोगों के जो डाउट आते हैं उसी से रिलेटेड ये वीडियो रहने वाला है। एंड ये डाउट बहुत सारे जो नए बिगनर्स लोग रहते हैं उनके दिमाग में बार बार चीज़ें आती रहती है। सो इसी से रिलेटेड हम लोग सारी बातें यहाँ पे करने वाले, बहुत ही शांति से इन बातों को समझ लेना क्योंकि ये जो आपका डाउट है वो बिल्कुल वैलिड है। शुरुआत शुरुआत में हम लोग को ऐसे डाउट्स आते रहते हैं, बट ये वीडियो के बाद आप लोगों के वो सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए एग्जैक्टली टॉपिक क्या है, किससे रिलेटेड है, कौन से स्टॉक से रिलेटेड है, सारी बातें समझ में आएगी। तो फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा आज के दिन में आप लोगों ने देख सकते हैं यहाँ पे दो वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ। उसमें येस बैंक से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, जरूर इसको देख लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। फर्स्ट टाइम विजिट किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट कर लेना। सो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आप लोगों को हर रोज़ देखने के लिए मिल जाएंगे। सो दोस्तों, ये डाउट अगर हम लोग बात करें, हर वक्त कोई ना कोई यहाँ पे IPO आ जाता है एंड वो IPO लिस्ट हो जाने के बाद ये डाउट हमेशा रिटेल इन्वेस्टर कमेंट सेक्शन में पूछते रहते हैं। हालांकि इससे पहले भी मैं बहुत बार वीडियोस बना चुका हूँ, बट नए लोग आते रहते हैं तो ये डाउट उनके पास आता रहता है। सो दोस्तों, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें आज के दिन की, अगर हम लोग बात करें सो आप सभी लोगों को पता है जो क्रेमिका का IPO या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हैं मिसेस बेक्टर्स फूड का जो IPO है वो आज हम लोग को यहाँ पे लिस्ट होते हुए देखने को मिला। अगेन और एक IPO ज़बरदस्त हिट होते हुए देखने को मिला। जिन लोगों को अलर्ट हुआ था उनके पैसे भी गजब के यहाँ पे बन चुके हैं। सो जैसे ही ये सारी चीज़ें बाज़ार में आ जाती है तो वो जो डाउट रहता है कि ये जो कंपनी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें अलग-अलग सेगमेंट में, ऐसा नहीं बेकरीज में भी काम करती है, बिस्किट में भी ये काम करती है, तो इसी से रिलेटेड सभी लोगों के मैक्सिमम डाउट्स क्रिएट होते हैं कि अभी ये जो ITC है या फिर अगर हम लोग बात करें, अ, ब्रिटानिया जैसी कंपनी, ये भी तो बिस्किट बनाने का काम करती है, तो क्या इनके शेयर के ऊपर हम लोग को नेगेटिव इंपैक्ट आते हुए देखने को मिलेगा? सो बहुत ही शानदार ये सवाल है, बट इसका जवाब मैं ज़रूर देना चाहूँगा दोस्तों, जो कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो दोस्तों, जैसे आप लोगों ने यहाँ पे पूछा कि ये जो कंपनी है इसको मैं क्रेमिका का IPO बोलूँगा तो फटाफट हम लोग यहाँ पे कवर कर पाएंगे। सो क्रेमिका की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जो ये चीज़ है ना दोस्तों, ये देखिए, ये जो लिस्ट हुआ है ना, ये इन्होंने क्या किया है, पब्लिक से पैसा रेस किया है, जिसका ये कंपनी क्या करने वाली, इस्तेमाल करने वाली है। ये बात याद रखना दोस्तों कि जो ये बाकी के कंपनीज है, बाकी मतलब अगर हम लोग बात करें ITC, अभी ITC के कौन-कौन से प्रोडक्ट है अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो सनफिस्ट है, सनफिस्ट का बाउंस देखा होगा, डार्क फैंटेसी देखा होगा आप लोगों ने, राइट। अलग-अलग इनके जो प्रोडक्ट्स रहते हैं बिस्किट से रिलेटेड, राइट। उसी के साथ साथ मैजिक देखा होगा, या ये गलत दिखा है, ये पार्ले का है हेड एंड सीक, इसको हम लोग कट कर लेते हैं। सो ओवरऑल बताने का मकसद क्या है, ये सनफिस्ट के हम लोगों को बिस्किट देखने को मिल रहे हैं। उसी के साथ साथ सेम चीज़ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ब्रिटानिया की भी हम लोगों को ये सारी चीज़ें देखने को मिल सकती है। मैं एक बार आप लोगों को दिखाना चाहूँगा, ये देखिए अभी ब्रिटानिया की अगर हम लोग बात करें सो ब्रिटानिया का मारी बहुत फेमस है, उसी के साथ साथ मिल्क भी की फेमस है, बहुत सारी चीज़ें ब्रिटानिया की अगर हम लोग बात करें, गुड डे भी है।
तो ये तो बहुत ही लंबी लिस्ट है। सो, यहाँ पे जो आप लोगों का जो डाउट है कि जो मिसेस बेक्टर का जो IPO अभी यहाँ पे लिस्ट हुआ है तो इसके चलते इन दोनों स्टॉक्स के ऊपर क्या नेगेटिव इंपैक्ट होगा? तो दोस्तों याद रखना कि ये जो इनके प्रोडक्ट्स है ना वो ऑलरेडी बाजार में अवेलेबल रहते हैं। ऐसी बात नहीं कि आज क्रेमिका का IPO या फिर आप कह सकते हैं ये बेक्टर फूड है, इनके जो बिस्किट्स है वो आज के दिन से बाजार में फैलना शुरू हो जाएंगे, मतलब बिकना यहाँ पे शुरू हो जाएंगे। एंड इसके चलते जो ITC है, मतलब सनफीस्ट आप बोल सकते हो या फिर ब्रिटानिया, उनके जो बिस्किट्स है उनकी सेल्स कम हो जाएगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इनके प्रोडक्ट्स ऑलरेडी अवेलेबल है मार्केट में, सिर्फ ये कंपनी अभी एक्सपांड करना चाहती थी एंड इन कंपनी की वैल्यू बहुत ही ज़्यादा अच्छी एक लेवल पे आ चुकी थी, इसी ने उन्होंने यहाँ पे क्या किया, IPO लाया। IPO लाने से क्या होता है कि आपका जो पैसा है पब्लिक का वो यहाँ पे उन कंपनीज को मिलता है एंड उसको वो अपने पर्पस के लिए यूज़ करने वाली है, जो कि मैंने वीडियो में भी बनाया था इनका ऑब्जेक्टिव क्या है। सो, इतना ही फ्रेंड्स यहाँ पे इसका जो आंसर है मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। इससे कोई भी यहाँ पे फ़र्क ITC या फिर ब्रिटानिया उनके अगर हम लोग बात करें मतलब उनके जो सेल्स है उसके ऊपर हम लोग को ज़्यादा पड़ते हुए देखने को नहीं मिलने वाला है। अगेन कहना चाहूँगा ये हमेशा की स्टोरी है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ तो ये तो एक एग्जाम्पल हो गया। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे LIC, जब भी LIC के IPO की बात होती है, अभी देखा जाए तो LIC की जो पॉलिसी है वो ऑलरेडी बाजार में अवेलेबल है, राइट। तो ये मार्केट में जब आ जाएगा तो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं बाकी कंपनीज का जो ये रहेगा, मतलब जो पैसा रहेगा वो टेम्पररी स्केल के लिए वापस शिफ्ट हो सकता है, बट इसका अर्थ ये नहीं कि बाकी के जितने भी इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस वाली कंपनी है वो बर्बाद हो गई। आज भी उनके प्रोडक्ट्स मार्केट में अवेलेबल है, उनके पॉलिसियाँ मार्केट में अवेलेबल है एंड LIC भी मार्केट में अवेलेबल है। सिर्फ वो मार्केट में क्या करना चाहते हैं, अपना स्टेक बेच के पैसा उठाना चाहती है। उसी के साथ साथ हाल ही में हम लोगों ने और एक यहाँ पे IPO देखा था, जो कि मैं यहाँ पे टाइप करके आप लोगों को बताना चाहूँगा। एंड मतलब ये देखिए बर्गर किंग, यस दोस्तों बर्गर किंग की भी अगर हम लोग यहाँ पे बात करें सो बर्गर किंग भी बाजार में एंटर किया। इसका अर्थ ये हो गया कि इसके पहले बर्गर किंग अपना जो बर्गर था वो मार्केट में था ही नहीं, उसके कितने सारे आउटलेट्स थे, बहुत सारे थे। सिर्फ उनको ऐसा लगा कि अभी हम लोगों को एक्सपांड करना है एंड उसके लिए हम लोगों को फंड चाहिए एंड हम लोगों का गुडविल है, तो चलो इसको क्या कर देते हैं, यहाँ पे पब्लिक में कंपनी को यहाँ पे लेके आते हैं। एंड इसलिए उन्होंने अपने SHARES बेचे एंड उससे जो पैसा आया उसको वो अभी इस्तेमाल यहाँ पे करने वाले। सो इसका अर्थ ये नहीं कि वेस्ट लाइफ डेवलपमेंट या फिर जुबिलेंट फूड वर्क्स मतलब डोमिनोज पिज़्ज़ा वाली कंपनी या फिर मैं बात करूँ मैकडोनल्ड्स, ये बर्बाद हो गए। ये ऑलरेडी मार्केट में कंपटीशन चालू है एंड अगर देखा जाए तो ऐसे ढेरों सारी कंपनी है जो कि बाजार में अभी तक लिस्ट ही नहीं हुई है, जो कि हम लोग को ग्रे मार्केट में चलती हुई देखने को मिलती है या फिर नॉर्मल मार्केट में एज अ प्राइवेट कंपनी देखने को मिलती है। सो ये बात हमेशा याद रखना दोस्तों, स्टॉक जब भी लिस्ट हो जाता है तो इसका अर्थ ये नहीं कि कंपनी के प्रोडक्ट्स यहाँ पे बाकी कंपनी के प्रोडक्ट्स खराब हो गए, वो प्रोडक्ट आज भी रहते हैं एंड उनकी सेलिंग आज भी उसी डिमांड में यहाँ पे चलती रहती है। सिर्फ कंपनी यहाँ पे क्या करती है, जो पैसा है वो यहाँ पे मार्केट से उठाने की कोशिश करती है। सो, आप लोगों का जो डाउट था कि यहाँ पे जो बेक्टर फूड यहाँ पे लिस्ट हुआ है तो क्या इससे ITC एंड ब्रिटानिया को फ़र्क पड़ेगा, मतलब उनके सेल्स के, तो सेल्स के ऊपर फ़र्क नहीं पड़ेगा, स्टॉक में अभी हम लोग को एक कंपटीशन देखने को ज़रूर मिलेगा। सो, इतनी सी बात है जो कि आप लोगों को यहाँ पे पता होनी चाहिए एंड एक वैलिड सवाल है जो कि एक बाजार में नए लोग होते हैं उनके दिमाग में तो ये ज़रूर बातें आती है। सो ITC की बात करें, आज आप देख सकते हैं दो सौ आठ रुपये का ये स्टॉक हम लोग को फिलहाल यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अ, अगर हम लोग बात करें ITC के ब्रांड्स तो हम लोगों ने देख लिए। ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर आज के दिन 23% के डिलीवरीज फिलहाल ITC में देखने को मिल रही है। सिमिलर वे बात करें यहाँ पे जो ब्रिटानिया मतलब बिस्किट का नंबर वन कोई इंडिया में कोई शेयर है, कोई कंपनी है, तो ब्रिटानिया इंडस्ट्री की ओर ही यहाँ पे देखा जाता है। तीन हज़ार छः सौ पे फिलहाल यहाँ पे चल रहा है एंड जैसे कि इनके प्रोडक्ट्स पहले से बिक रहे वैसे हम लोगों को बिकते हुए देखने को मिल रहे हैं। एंड देखा जाए तो ऐसे दोस्तों बिस्किट्स की और कितनी सारी कंपनी है, दस से बारह कंपनी आप लोगों को मिल जाएगी। फॉर एग्जाम्पल चलो एक बात कर लेता हूँ, पतंजलि। अभी पतंजलि के भी बिस्किट्स अवेलेबल है, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है, बट वो कंपनी लिस्ट किधर है? वो लिस्ट तो नहीं है, उनके प्रोडक्ट्स अवेलेबल है। सो उनको जिस टाइम पे यहाँ पे लगेगा कि चलो हम लोगों को यहाँ पे पैसा चाहिए एक्सपांड करने के लिए, वो बाज़ार में अपना IPO लेके आएंगे। सो यही बात है दोस्तों, जो रुचि सो है एंड वो पतंजलि वो अलग है, वो हम लोगों को अलग ही इसमें देखने को मिलती है। सो ये जो बात मैं आप लोगों को बता रहा हूँ इसको ध्यान से बहुत आप लोगों ने यहाँ पे समझना ज़रूर चाहिए। सो ज़रूर कहना चाहूँगा ITC हो या फिर ब्रिटानिया इंडस्ट्री हो, अगर कोई भी कंपनी बाजार में लिस्ट होती है उसका अर्थ ये नहीं कि ये कंपनियां खराब हो गई दोनों, ये दोनों कंपनियां आज भी वैसी ही चलेंगी एंड उनके डिमांड ज़रूर रहेंगे। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ब्रिटानिया के जितने बिस्किट शेल्फ पे रहेंगे या फिर ITC के शेल्फ पे रहेंगे, अभी मैसेज बेक्टर्स IPO आने के बाद ऐसा नहीं रहेगा कि चलो इनके शेल्फ से बिस्किट निकाल देते हैं। सो ये मतलब आपको समझ में आ रहा है कि ये सारी चीज़ें ऑलरेडी बाज़ार में अवेलेबल होती है, सिर्फ जो कंपनी बड़ा बनने के लिए उनको पैसा चाहिए वो मार्केट में आ जाती है, बस इतना ही होता है IPO से रिलेटेड बात, जो कि अभी आप लोगों को समझ में आना चाहिए। सो दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें ब्रिटानिया इंडस्ट्री, तो ये भी आप लोगों को पता है फाइव स्टार कंपनी है, बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस चलती है। हालांकि जो लोग फटाफट रिटर्न कमाना चाहते हैं उनके लिए हमेशा मतलब दिक्कतें बाजार में पैदा हो जाती है। सो यही कहना चाहूँगा जो लोग फास्ट रिटर्न कमाने जाएंगे बाजार में हमेशा उनके हाथ में कुछ लगता ही नहीं है, तो जिनके पास पेशेंस है वो आराम से यहाँ पे पैसा कमा सकते हैं। एंड बिस्किट तो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को ब्रांड दिखा दिए, थ्री सिक्स टू जीरो पे फिलहाल चल रहा है, इसका फिफ्टी टू एक हाई आप कह सकते हो चार हज़ार पे हम लोग को देखने को मिल रहा है। अभी भी ये कंपनी हम लोग को लगभग चार सौ पाँच सौ रुपया नीचे ही देखने को मिल रही है अपने ऑल टाइम हाई से। सो वो कभी ना कभी अचीव तो ज़रूर करेगा। सो अट्ठाईस परसेंट की डिलीवरीज भी हम लोग को ब्रिटानिया में भी यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो आया आशा करता दोस्तों मेन टॉपिक आप लोगों को यहाँ पे समझ में आया होगा। सो टॉपिक जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि कोई भी IPO यहाँ पे आ जाता है तो उसका एडिशनली कोई हम लोगों को ऐसा जो सेल्स रहते हैं उसके ऊपर फ़र्क पड़ते हुए देखने को नहीं मिलता है, सिर्फ यहाँ पे जो कंपनी रहती है वो पब्लिक से पैसा रेस करते हुए देखने को मिलती है। तो इसीलिए याद रखना जो बर्गर किंग भी हम लोग को आते हुए देखने को मिला उसका ना कोई फ़र्क उन कंपनीज के ऊपर हम लोग को एज अ सेल्स में यहाँ पे देखने को मिलने वाला है, क्योंकि वो तो चीज़ें चलती रहेगी। एंड उसी के साथ साथ बेक्टर फूड की भी अगर हम लोग बात करें तो सेल्स के ऊपर एज कोई भी फर्क नहीं रहेगा, क्योंकि ऑलरेडी ये सारी चीज़ें एग्जिस्टिंग मार्केट में अवेलेबल है। एंड वैसे ही अगर हम लोग बात करें एलआईसी की भी, सो वो एलआईसी की जो पॉलिसी है वो ऑलरेडी अवेलेबल है बाजार में, सिर्फ वो मार्केट में आना चाहती है तो वो ज़रूर यहाँ पे एंटर कर लेंगे। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा, जो डाउट था आप लोगों का क्लियर हो चुका होगा। दोस्तों वीडियो को क्लोज करने से पहले जरूर कहना चाहूँगा Stock Market Classes इस चैनल को भी सब्सक्राइब करके आप लोग रख सकते हो। एंड अगेन कहना चाहूँगा बहुत सारे लोग सब्सक्राइब के साइड में बेल आइकन को प्रेस करते हैं बट ऑल ऑप्शन रहता है उसको सिलेक्ट नहीं करते, इसके कारण आप तक नोटिफिकेशन वीडियो की नहीं पहुंचती है। सो अगर आप लोगों ने ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट नहीं किया होगा तो ज़रूर उस ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना, तो ऑटोमेटिकली आप तक नोटिफिकेशन हर वीडियो की यहाँ पे पहुंच जाएगी। सो फिलहाल इस वीडियो को यहीं पे रोकना चाहूँगा, अगर पसंद आया होगा तो लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।